हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel ApeX Exam में। पढ़ेंगे कक्षा 10 ncert physics का चैप्टर नंबर 9, जिसमें हम पढ़ रहे थे प्रकाश का परावर्तन एवं अपवर्तन। उसके बाद है दर्पण। अगर आपने इससे पहले की वीडियो या जितने भी इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं वो नहीं पढ़े हैं तो इसके लिए आप, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ पर पार्ट 1 जाकर देख सकते हैं। चलिए पार्ट 2 में कवर करेंगे इसमें दर्पण क्या होते हैं और गोलीय दर्पण क्या होते हैं। सबसे पहले बात करेंगे गोलीय दर्पण की, यानी कि स्फेरिकल मिरर की। तो गोलीय दर्पण कांच के खोखले गोले का काटा गया एक भाग होता है, जिसके एक तल पर पारे या चांदी की कलई यानी कि पॉलिश करके उसके ऊपर आयरन ऑक्साइड का लाल पेंट कर दिया जाता है। दूसरे तल से परावर्तन होता है जो चमकदार होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक गोल आकार है। अगर इसे हम यहाँ से काट दें तो ये इस साइड का दर्पण बन जाएगा, कलई की जाए तो ऐसे ही इधर से ये क्या हो जाएगा, एक दर्पण बन जाएगा। ठीक है, <clears throat> यहाँ देखिए ये जो है जिसमें परावर्तन दबे हुए तल से होता है वह अवतल दर्-, दर्पण कहलाता है, और जिसमें परावर्तन उभरे हुए तल से होता है वह कौन सा दर्पण कहलाता है, उत्तल दर्पण। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं गोलीय दर्पणों के प्रकार की। तो गोलीय दर्पण के निम्न दो प्रकार होते हैं, नंबर 1 अवतल दर्पण और नंबर 2 उत्तल दर्पण, यानी कि कॉनकेव मिरर और नंबर 2 कॉन्वेक्स मिरर। ठीक है, सबसे पहले बात करेंगे अवतल दर्पण की, यानी कि कॉनकेव मिरर की। तो वह गोलीय दर्पण जिसका परावर्तक तल दबा हुआ, ठीक है, दबा हुआ यानी कि अंदर की ओर धंसा हो, अवतल दर्पण कहलाता है, अवतल दर्पण कहलाता है, अवतल दर्पण कहलाता है। इस दर्पण में उभरे हुए पृष्ठ यानी कि उत्तल पृष्ठ पर कलई यानी कि पॉलिश होती है। यहाँ पर ये देख सकते हैं आप, ये वाला जो है यहाँ पर यानी कि परावर्तन दबे हुए तल से होता है। ये रे आई यानी कि प्रकाश किरण आई और यहाँ से टकराकर वापस लौट गई। ठीक है, तो ये वाली क्या मतलब ये वाला दर्पण कैसा दर्पण है, अवतल दर्पण। ठीक है, आगे चलते हैं।
अब बात करेंगे उत्तल दर्पण की, यानी कि कॉन्वेक्स मिरर की। तो वह गोलीय दर्पण जिसका परावर्तक तल उभरा हुआ बाहर की ओर उठा हो उत्तल दर्पण कहलाता है। और उस दर्पण में दबे हुए पृष्ठ यानी कि अवतल पर कलई यानी कि पॉलिश होती है। तो ये किसकी पॉलिश होती है? लाल ऑक्साइड यानी कि रेड ऑक्साइड की, ठीक है, या पेंट किया हुआ होता है। यहाँ पर देख सकते हैं ये आप, ये दर्पण है और ये परावर्तन किस साइड से हो रहा है, यानी कि उभरे हुए तल से, जिससे ये जिस तरफ से ये उठा हुआ है, यहाँ पर देखिए, ठीक है। बात करते हैं गोलीय दर्पण से संबंधित परिभाषाओं की, यानी कि कौन से पॉइंट को क्या कहा जाता है और किसी भी पॉइंट को हम कैसे पहचानेंगे। जैसे यहाँ पर देखिए, यह एक दर्पण है, यहाँ पर ये जो आर लिखा है यानी कि आ, इस दर्पण के ठीक ठीक त्रिज्या के, त्रिज्या क्या होती है सब जानते हैं, आधी होती है, यानी कि आधा भाग क्या कहलाता है आर, यानी कि वक्रता त्रिज्या कहलाती है। और इस पॉइंट को पोल यानी कि पी से प्रदर्शित करते हैं, यानी कि दर्पण का ध्रुव कहलाता है। और ये जो इसके सामने होता है यहाँ पर मुख्य अक्ष यानी कि एफ होता है। और ये वाला जो है यानी कि ये अगर हम ऐसे का आ, लाइन खींचें यानी कि इसे पूरा गोल आकार में दर्शाएं तो यहाँ तक ये कौन सा पॉइंट हो जाता है, सी, यानी कि वक्रता केंद्र। ये वाला गोले का जो काटा गया केंद्र क्या कहलाएगा, वक्रता केंद्र कहलाएगा, ठीक है। यहाँ देखिए ये जो पूरी लाइन है ये वाली, ये क्या कहलाती है, द्वारक कहलाती है। और ये ध्रुव मैं पहले ही बता चुका हूँ, यहाँ पर ध्रुव होता है, ये वक्रता केंद्र होता है, ठीक है। और ये उत्तल दर्पण है ये वाला, और ये क्या है, अवतल दर्पण, ठीक है, देख सकते हैं। पीडीएफ चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर करेंगे, उसके बाद मैं आपके लिए कमेंट में ही रिप्लाई दूंगा कि मतलब कहाँ पर पीडीएफ मिलेगी, ठीक है। और वीडियो को लाइक भी करें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, जिससे हम और आप दोनों मोटिवेट रहें, ठीक है।
बात करेंगे दर्पण के ध्रुव की, यानी कि पोल ऑफ मिरर की, यानी कि गोलीय दर्पण के परावर्तन तल के केंद्र को, परावर्तन तल के केंद्र को दर्पण का ध्रुव यानी कि पोल कहते हैं। इसे पी से प्रदर्शित करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं ये क्या है, एक अवतल दर्पण है और यहाँ पर ये जो यहाँ पर लाइन या पॉइंट है, इस पॉइंट को क्या बोलेंगे, पी यानी कि पोल। ये वाला क्या कहलाएगा, वक्रता केंद्र यानी कि सी। ठीक है, ऐसे ही उत्तल दर्पण में अंदर की तरफ कलई होती है इसमें उत्तल दर्पण में, और इस पॉइंट से परावर्तन होगा, यानी कि ये क्या कहलाएगा, पोल यानी कि दर्पण का ध्रुव। आई होप आपके लिए वीडियो पसंद आ रही होगी, तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। ठीक है, चलते हैं आगे। अब बात करते हैं हम वक्रता केंद्र की, यानी कि सेंटर ऑफ कर्वेचर। गोलीय दर्पण का परावर्तक तल कांच के जिस खोखले गोले का भाग होता है उस गोले का केंद्र दर्पण का वक्रता केंद्र कहलाता है। इसे सी से प्रदर्शित करते हैं। यहाँ पर देखिए, यदि इस गोले को काटकर इसे उत्तल दर्पण बनाया जाता है तो यहाँ पर जो पॉइंट होगा, यानी कि इस गोले का पूरे का जो सेंटर होगा वो क्या कहलाएगा, वक्रता केंद्र कहलाएगा। ठीक है, यहाँ देखिए कुछ परिभाषाएं हैं। आ, नंबर एक है, अवतल दर्पण का वक्रता केंद्र परावर्तक तल के सामने स्थित होता है। ये याद रखेंगे, मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है। अवतल दर्पण का वक्रता केंद्र परावर्तक तल के सामने स्थित होता है। नंबर दो है, उत्तल दर्पण का वक्रता केंद्र परावर्तक तल के पीछे स्थित होता है। ठीक है, याद रखेंगे। चलिए आगे चलते हैं। बात करेंगे वक्रता त्रिज्या की, यानी रेडियस ऑफ कर्वेचर। गोलीय दर्पण का परावर्तन पृष्ठ कांच के जिस खोखले गोले का भाग होता है उसकी त्रिज्या गोलीय दर्पण की त्रिज्या कहलाती है। इसे आर से प्रदर्शित करते हैं, यानी कि इंग्लिश में भी इसे रेडियस बोलते हैं, यानी आर से। तो इसका जो पहला अक्षर है वो भी आर से ही शुरू होता है, इसलिए क्या बोलते हैं हम इसे, रेडियस यानी कि आर। तो ये जो है इसका ठीक आदि पूरा जो कहलाता है वो डायमीटर यानी व्यास कहलाता है। तो व्यास की त्रिज्या क्या होती है, आधी होती है, यानी कि इतनी केवल लाइन क्या कहलाएगी, यहाँ से यहाँ तक की दूरी वक्रता त्रिज्या कहलाएगी। ठीक है, बात करते हैं आगे। अब देखिए मुख्य अक्ष, ये जो है वो मतलब मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है, इसे याद रखना है आपके लिए। ये क्या होगा, देखिए मुख्य अक्ष किसे कहते हैं? प्रिंसिपल एक्सिस। दर्पण के ध्रुव यानी कि पी तथा वक्रता केंद्र यानी कि सी केंद्र को मिलाने वाली रेखा को दर्पण के मुख्य अक्ष कहते हैं। रेखा पीसी मुख्य अक्ष है। ये जो आपको चित्र दिखाई दे रहा है इसमें दर्पण है, मान लीजिए ये पॉइंट पी है और ये वाला जो पॉइंट है वो सी है, तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी क्या कहलाएगी? एफ कहलाएगी, यानी कि मुख्य फोकस। ठीक है, आई होप आप समझ रहे होंगे। देखिए मुख्य फोकस यानी प्रिंसिपल एक्सिस, यानी कि प्रिंसिपल, अच्छा वो प्रिंसिपल एक्सिस था, ये प्रिंसिपल फोकस है। ठीक है, यानी कि उसे स्मॉल एफ से प्रदर्शित करते हैं, इसे कैपिटल एफ से याद रखना है। ठीक है, उसे मैं लिख देता हूँ, यानी कि इसे स्मॉल एफ से प्रदर्शित करेंगे। ठीक है, और उस वाले को क्या बात करेंगे मुख्य फोकस की यानी प्रिंसिपल फोकस की। गोलीय दर्पण के मुख्य अक्ष के समांतर आपतित प्रकाश किरणें परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के जिस बिंदु पर मिलती हैं या मिलती हुई प्रतीत होती हैं उस बिंदु को दर्पण का मुख्य फोकस कहते हैं। इसे एफ से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, इसे कैपिटल एफ से प्रदर्शित करते हैं। जैसे मान लीजिए ये कोई दर्पण है, इसमें एक लाइन मतलब एक किरण ये जा रही है, एक किरण ये जा रही है, दर्पण से टकराकर जिस बिंदु पर मिलती हैं ऐसे यहाँ पर देखिए चित्र होगा यहीं पे। देखिए ये जो ये वाली जो लाइन है ये यानी कि प्रकाश की किरणें दर्पण से टकरा रही हैं, उसके बाद सारी रिफ्लेक्ट होकर एक पॉइंट पर मिल रही हैं, इस वाले पॉइंट पर। तो ये वाला क्या हो जाएगा? एफ, यानी कि मुख्य फोकस। ऐसे ही यहाँ पर देखिए इस वाले दर्पण में भी सारी जो रेज हैं यानी कि लाइनें हैं या प्रकाश किरणें हैं वो टकराकर दर्पण से टकराकर वापस इस पॉइंट पर मिलती हुई प्रतीत हो रही हैं। तो इसका मतलब ये क्या है? एफ। ठीक है, याद रखना है, ये अवतल दर्पण है और ये उत्तल दर्पण है। आगे चलते हैं, अब बात करेंगे फोकस दूरी की, और ये भी बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है, इसे याद रखना है। फोकस दूरी यानी फोकल लेंथ किसे कहते हैं? गोलीय दर्पण के ध्रुव यानी कि पी तथा फोकस यानी कि एफ के बीच की दूरी को दर्पण की फोकस दूरी कहते हैं। पी एफ फोकस दूरी है। गोलीय दर्पण की फोकस दूरी की वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, इसे एफ से प्रदर्शित करते हैं। अर्थात एफ यानी फोकस दूरी बराबर वक्रता त्रिज्या अपॉन टू, यानी कि एफ बराबर आर अपॉन टू, ठीक है। और ऑप्शन में अब एग्जामिनर जो है वो बहुत ही चालाक हो गए हैं, आ, उन्हें भी पता है सारे बच्चों को ये फॉर्मूला रटा पड़ा है, नहीं एफ बराबर आर अपॉन टू। तो अब ये ऐसे नहीं देते हैं, ऑप्शन में ये वाला देते हैं, यानी कि आर बराबर टू एफ, ठीक है, आर बराबर टू एफ इसे याद रखना है। आगे बात करते हैं, अब बात करेंगे फोकस तल की, यानी कि फोकल प्लेन की। तो गोलीय दर्पण के मुख्य अक्ष के अभिलंबवत तथा फोकस से होकर जाने वाले तल को दर्पण का फोकस तल कहते हैं। यानी कि गोलीय दर्पण के मुख्य अक्ष के अभिलंबवत तथा फोकस से होकर जाने वाले तल को दर्पण का फोकस तल कहते हैं। दर्पण का द्वारक की बात करेंगे, ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। आ, गोलीय दर्पण के परावर्तन तल के व्यास को दर्पण का द्वारक कहते हैं। यानी कि ये वाला जो दर्पण है, मान लीजिए ये दर्पण है, तो यहाँ से ये काटा गया है, यानी कि ये वाले जो पूरी लाइन है, यानी कि इस बिंदु को इस बिंदु से मिलाने वाली दूरी क्या कहलाती है, दर्पण का द्वारक कहलाती है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं अब। चलिए देखिए, एक अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या 50 सेमी है, इस अवतल दर्पण की फोकस दूरी ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले एक बात याद रखेंगे, जो उत्तल दर्पण होता है उसकी जो फोकस दूरी होती है वो पॉजिटिव यानी धनात्मक होती है, और अवतल दर्पण की जो फोकस दूरी कैसी होती है, ऋणात्मक यानी कि निगेटिव होती है, ठीक है। चलिए बात करते हैं, इस सवाल को हल करेंगे। देखिए अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या यानी आर बराबर कितनी है, 50 सेमी, यानी कि माइनस के 50। तो फोकस दूरी यानी एफ बराबर आर अपॉन टू से करेंगे, यानी कि माइनस के 50 अपॉन टू, 50 को 2 से भाग देंगे तो आ जाएगा 25, यानी कि अवतल दर्पण की फोकस दूरी कितनी है, माइनस के 25 सेमी, ठीक है। चलिए आई होप आप समझ गए होंगे। आ, वीडियो को लाइक कर दो। देखिए दूसरा प्रश्न है यहाँ पर, देखिए दूसरा प्रश्न है यहाँ पर, एक उत्तल दर्पण की फोकस दूरी 15 सेमी है, तो उत्तल दर्पण की वक्रता त्रिज्या होगी। तो उसी से करेंगे एफ बराबर आर अपॉन टू से, यानी कि यहाँ पर क्या दी है 15 सेमी ये, ओफो, पंद्रह सेमी क्या है? फोकस दूरी, यानी एफ बराबर पंद्रह सेमी, ठीक है। तो त्रिज्या निकालने के लिए आर बराबर टू एफ वाले फॉर्मूले का, यानी फॉर्मूला वही है, दो से यहाँ गुणा हो गई है, ठीक है। तो आर बराबर यानी कि दो गुनी हो जाएगी, यानी पंद्रह दूनी तीस सेमी, ठीक है। यानी उत्तल दर्पण की जो वक्रता त्रिज्या है वो कितनी है? तीस सेमी। देखिए चलिए बात करते हैं अब उत्तल दर्पण की, यानी कि उत्तल दर्पण को अपसारी दर्पण कहते हैं। प्रकाश की किरणों को फैला देता है, यानी कि वह दर्पण जो प्रकाश की किरणों को बखेरता है कैसा कहलाता है? उत्तल दर्पण कहलाता है, ठीक है। और अवतल दर्पण किरणों को एक स्थान पर केंद्रित करना, अवतल दर्पण को अभिसारी दर्पण कहते हैं, यानी कि प्रकाश की किरणों को किसी एक स्थान पर, ये तीन, आ, प्रकाश किरणें हैं इस पॉइंट पर मिल रही हैं, तो इसका मतलब ये कैसा दर्पण है? अवतल दर्पण, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं गोलीय दर्पण में प्रतिबिंब बनने के नियम। तो पहला नियम है नंबर एक, आ, मुख्य अक्ष के समांतर जाने वाली प्रकाश किरणें परावर्तन के पश्चात मुख्य फोकस से होकर गुजरती हैं। पॉइंट नंबर एक याद रखेंगे, यानी मुख्य अक्ष के समांतर जाने वाली प्रकाश किरणें, यहाँ पर देख सकते हैं ये मुख्य अक्ष है, इसके समांतर ये लाइन जा रही है, यानी कि एक कोई प्रकाश किरण है वह जा रही है और ये टकराकर कहाँ जाएगी, यानी कि मुख्य फोकस से होकर गुजरती है। ये वाला जो पॉइंट है वो क्या, क्या है? मुख्य फोकस, ठीक है, मुख्य फोकस। चलिए डालिए पॉइंट नंबर टू, यानी कि नियम नंबर दो, वस्तु से आने वाले प्रकाश की किरणें जो दर्पण के मुख्य फोकस से होकर गुजरती हैं, परावर्तन के पश्चात दर्पण की मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती हैं। यानी कि कोई भी प्रकाश की किरण जो मुख्य फोकस से होकर जाती हैं, ठीक है, तो परावर्तन के पश्चात दर्पण के मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती हैं, ठीक है। ये वाली प्रकाश की किरण है और ये वाली प्रकाश की किरण है, तो ये मुख्य फोकस के समांतर जा रही है, तो और ये कहाँ होकर जा, चली जाएगी, मुख्य अक्ष के समांतर, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं अब।
नियम नंबर तीन, वस्तु से आने वाली प्रकाश किरणें जो दर्पण की वक्रता केंद्र से होकर गुजरती हैं, परावर्तन के पश्चात पुनः उसी दिशा में यानी उसी पथ से लौट जाती हैं, लौट जाती हैं। जैसे देखिए यहाँ पर ये प्रकाश की किरण है, ये कहाँ होकर जा रही है, वक्रता केंद्र सी से होकर जा रही है और ये दर्पण से टकराएगी तो पुनः इसी दिशा में वापस लौट जाएगी, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये लाइन आई यानी कि ये किरण आई और ये वक्रता केंद्र से होकर गुजरी और दर्पण से टकराकर वापस इसी दिशा में वापस लौट जाती है, ठीक है, ये याद रखेंगे। नंबर चार, वस्तु से चलना चलने वाली, ठीक है, चलने वाली वे प्रकाश किरणें जो ध्रुव पर आपतित होती हैं और जो प्रकाश किरणें सम्मित रूप से अर्थात कोण यानी जिस कोण से आती हैं से परावर्तन हो, यानी कि जिस कोण से आओ आए उसी कोण से परावर्तन हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये आई यानी कि कोई आपतित किरण है और ये उसी कोण से वापस लौट जाती है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं अब। देखिए ये वाली जो सारणी है यानी कि टेबल है वो आपके लिए याद करनी पड़ेगी। वस्तु की स्थिति यानी कि जब वस्तु अनंत पर रखी गई हो तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, मुख्य फोकस पर। और प्रतिबिंब का आकार कैसा बनेगा वस्तु की अपेक्षा, बिंदु आकार यानी बहुत छोटी पॉइंट टाइप। और प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होगी या विन्यास यानी वास्तविक तथा उल्टी होगी। अब देखिए जब प्रतिबिंब यानी कि जो वस्तु है वो वक्रता केंद्र तथा अनंत के बीच रखी गई हो, वक्रता केंद्र तथा अनंत के बीच, तो जो प्रतिबिंब की स्थिति है वो मुख्य फोकस यानी कि एफ तथा वक्रता केंद्र यानी कि सी के बीच बनती है, ठीक है। और प्रतिबिंब का आकार क्या होगा, छोटा होगा। और प्रतिबिंब की प्रकृति यानी कि वास्तविक प्रतिबिंब तथा उल्टा प्रतिबिंब। अब बात करते हैं जब वस्तु वक्रता केंद्र पर रखी गई हो यानी वक्रता केंद्र सी पर, तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, वक्रता केंद्र सी पर ही बनेगा और वस्तु के समान आकार का बनेगा। और जो प्रकृति होगी यानी कि प्रतिबिंब की प्रकृति होगी वह कैसी होगी, वास्तविक तथा उल्टा होगा, ठीक है। अब बात करते हैं जब वस्तु मुख्य फोकस तथा वक्रता केंद्र सी के बीच रखी गई हो तो जो प्रतिबिंब की स्थिति होगी वो वक्रता केंद्र तथा अनंत के बीच बनेगी, ठीक है, अनंत के बीच। और प्रतिबिंब कैसा होगा, वस्तु से बड़ा और प्रकृति वास्तविक तथा उल्टा, ठीक है। ये वाली टेबल आपके लिए याद करनी है, इसमें लास्ट पॉइंट इम्पोर्टेंट है, वह आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है।
और वीडियो अगर कंटेंट पसंद आ रहा है, दिमाग में जा रहा है, तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और अपने सभी दोस्तों में शेयर करें कि इस तरह का कंटेंट कहीं पर भी मौजूद नहीं है। ठीक है, चलिए बात करेंगे उत्तल दर्पण के उपयोगों की, यानी कि यूजेस ऑफ कॉन्वेक्स मिरर, यानी कि हम उत्तल दर्पणों का कहाँ-कहाँ उपयोग कर सकते हैं। देखिए, उत्तल दर्पण मोटर कारों, ट्रकों आदि में चालक की सीट के पास लगाया जाता है, जिससे चालक अपने पीछे आने वाले वाहनों को देख सके तथा अपना वाहन सुरक्षित रूप से चला सके। उत्तल दर्पण सदैव सीधा प्रतिबिंब बनाते हैं, जबकि ये प्रतिबिंब छोटा होता है, परंतु इसका दृष्टि क्षेत्र बहुत अधिक होता है। आपने आ, मोटरसाइकिल वगैरह सबके पास होंगी और आ, उसमें एक दर्पण होता है, साइड मिरर बोलते हैं जिसे, तो ये कैसा दर्पण होता है? उत्तल दर्पण होता है। ठीक है, देखिए उत्तल दर्पणों का उपयोग सड़कों तथा बाजारों पर लगे प्रकाश लैंपों में परावर्तक तलों के रूप में किया जाता है, जिससे प्रकाश अधिक क्षेत्र में फैले। यानी कि जो लाइट्स होती हैं, गाड़ी की हेडलाइट्स होती हैं, उनमें भी कौन सा दर्पण प्रयोग किया जाता है? उत्तल दर्पण, ताकि जो लाइट है वो अधिक क्षेत्र में फैल सके। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं अब अवतल दर्पणों के उपयोग की, यानी यूजेस ऑफ कॉनकेव मिरर, यानी कि अवतल दर्पण का उपयोग चेहरे का सीधा तथा बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए, दाढ़ी यानी कि सेविंग बनाने के दर्पणों के रूप में करते हैं। यानी सेविंग बनाने के लिए किस दर्पण का उपयोग किया जाता है? अवतल दर्पण का। ठीक है, और नंबर दो, दूसरा उपयोग क्या है? डॉक्टर मरीजों के दांतों का बड़ा प्रतिबिंब देखने तथा नाक, कान और गले की जांच करने में अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं। यानी कि जो डॉक्टर होते हैं नाक और कान और गले की जो जांच करते हैं वो कौन सा दर्पण रखते हैं? अवतल दर्पण। ठीक है, अगर आप भी, आप में से भी किसी का अगर ड्रीम है डॉक्टर बनना तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। ठीक है, देखिए अवतल दर्पण का उपयोग टॉर्च, सर्चलाइट, मोटर कारों और रेलवे इंजन में प्रकाश का शक्तिशाली किरण पुंज प्राप्त करने के लिए किया जाता है, यानी कि वह अधिक से अधिक रिफ्लेक्ट हो सके उसके लिए किस दर्पण का उपयोग किया जाता है? अवतल दर्पण का। ठीक है, नंबर चार, अवतल दर्पण का उपयोग टेबल लैंपों के शैडो में किया जाता है। आपने जो टेबल लैंप देखे होंगे इस टाइप के होते हैं। मेरी ड्राइंग खास अच्छी नहीं है, ये वाले, तो इस इनमें ये जो होते हैं वो कौन से दर्पण के होते हैं? अवतल दर्पण के, ठीक है, जिससे मेज के थोड़े से भाग में अधिक प्रकाश पहुंच पाता है, ठीक है। अवतल दर्पण का उपयोग परावर्तक दूरदर्शी में अभिदृश्यक के रूप में होता है, यानी कि जो टेलीस्कोप होते हैं उसमें कौन सा दर्पण यूज होता है? अवतल दर्पण, ठीक है। देखिए ये जो है दर्पण सूत्र यानी कि मिरर फार्मूला, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, अगर आपके लिए इसे याद करना पड़ेगा क्योंकि इससे ही न्यूमेरिकल्स होते हैं और अगर आप याद नहीं करेंगे तो अच्छे नंबर नहीं ला पाएंगे। आपको 95 प्लस मार्क्स लाने हैं विज्ञान में, ठीक है, साइंस में यानी कि, तो इसके लिए फिजिक्स का कोई भी टॉपिक नहीं छोड़ना है बिल्कुल भी। देखिए ये दर्पण सूत्र होता क्या है, ये होता है वन अपॉन एफ बराबर one upon V plus one upon U, ठीक है। वन अपॉन एफ यानी कि ये एफ क्या होता है, एफ क्या प्रदर्शित करता है? फोकस दूरी के लिए, और वी जो है यानी कि वी, वी क्या प्रदर्शित करती है? प्रतिबिंब की दूरी, और यू, यू क्या प्रदर्शित करता है? वस्तु की दूरी, ठीक है। बात समझ में आई? चलिए आगे चलते हैं। इसके ऊपर सारे न्यूमेरिकल्स हम अगली वीडियो में करेंगे। आ, अगर आप वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें ताकि आ, सभी बच्चे हमारे चैनल से जुड़ सकें, और आप भी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें ताकि आ, मतलब जब भी हम कोई भी वीडियो अपलोड करें या कोई भी नई चीज़ या कोई भी नया कंटेंट उपलब्ध कराएं वो आप तक सबसे पहले पहुंच सके, ठीक है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।